आज हम बात करेंगे अखंड ज्योति के बारे में। अखंड ज्योति नवरात्रि में कैसे जलानी होती है, अखंड ज्योति होती क्या है और अखंड ज्योति जलाने के नियम क्या होते हैं, अखंड ज्योति जलाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है। इसके अलावा हम बताएंगे अखंड ज्योति अखंड ज्योति अगर शांत हो जाए तो क्या करें। सबसे पहले हम जानेंगे अखंड ज्योति होती क्या है। अखंड ज्योति को जो खंडित ना हो, जितने दिन का हमने संकल्प लिया है उतने दिन तक जलती रहे, बीच में खंडित ना हो। अखंड ज्योति जलाने के लिए आप मिट्टी की ज्योत भी ले सकते हैं, तांबे की, पीतल का बड़ा दीपक लें, बड़ा दीपक लें। दीपक आप चौकी पर भी जला सकते हैं या फिर आप किसी पात्र में यानी कि स्टील की प्लेट में रख कर भी जला सकते हैं। जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप कर सकते हैं। अखंड ज्योति जलाने के लिए हमें सवा हाथ बाती लेनी होती है। बाती आप कलावे की भी ले सकते हैं या फिर रुई की भी ले सकते हैं। बाती बाजार से भी आप ले सकते हैं या फिर आप घर पर भी बना सकते हैं। जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप कर सकते हैं। बाती को दीपक में लगाएं। बाती लंबी होने के कारण बाती को चारों तरफ करके राउंड राउंड में घुमाएंगे ता जो बाती को बढ़ाते समय बाती कहीं अटके ना। अब दीपक जलाएं। सबसे पहले आप अष्टदल कमल बनाएं, उस पर आप दीपक रखें। अखंड ज्योति का सबसे पहला नियम, पूरे नौ दिन तक अखंड अखंड ज्योति जलती रहे, बीच में शांत ना हो। घर को ताला लगाकर नहीं जाना चाहिए। अगर आपको कहीं जाना पड़े तो आप अपने नाम से अखंड ज्योति किसी मंदिर में भी जला सकते हैं। जहाँ पर आप अखंड ज्योति जला रहे हैं वहाँ पर आप साफ सफाई का ध्यान रखें। घर में शुद्ध सात्विक भोजन बनाएं। लहसुन प्याज का सेवन ना करें, मांस मदिरा का सेवन ना करें, किसी दूसरे की निंदा चुगली ना करें, किसी को आप अपशब्द ना कहें। पूरा दिन आप मैया का ध्यान करें, जय माता दी जय माता दी कहते रहें। अगर आप घी की ज्योति जला रहे हैं तो मैया के सीधे हाथ रखें। अगर आप तिल के तेल का दीपक जला रहे हैं तो मैया के लेफ्ट हाथ जलाएं। अगर आपको दिशा का पता भी नहीं लगता है तो दीपक चाहे घी का हो चाहे तिल के तेल का हो, मैया के बिल्कुल सामने ही जलाकर रखें। उसके बाद आप तेल में घी डालें और मैया से हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि हे मैया रानी, आज से मैं आपकी अखंड ज्योति जला रही हूँ, मेरी इस कामना को पूर्ण करें। अब आप अखंड ज्योति जला दें। एक बार अखंड ज्योति जलाकर पूरे नौ दिन इसे हिलाना नहीं है। फिर हम ज्योति को तिलक करना है, फूल अर्पित करने हैं, अक्षत अर्पित करने हैं। हाथ जोड़कर मैया से ज्योति की रक्षा करने की प्रार्थना करें। अखंड ज्योति के पास एक छोटा दीपक जलाना है, वो भी दीपक लंबी बाती का जलाएं और एक प्लक्कर लें, यानी कि चिमटी रखें जो मार्केट से मिल जाती है। इससे आप अखंड ज्योति में आया कार्बन दूर कर सकते हैं। एक प्लक्कर रखें यानी कि चिमटी रखें।
अखंड ज्योति में कार्बन आ जाता है, कार्बन हमें हटाना होता है। कई बार जब हम कार्बन हटाते हैं तो ज्योति खंडित हो जाती है। ऐसे में आपको क्या करना है, सबसे पहले आप हाथ जोड़कर मैया से प्रार्थना करें कि हे माँ, ज्योत की रक्षा करें। छोटे दीपक की छोटे दीपक को अखंड ज्योति से जलाने। इसके बाद आप लक्कड़ से यानी कि चिमटी से कार्बन को हटाएं। कार्बन को एक साइड से हटाएं, बीच में से नहीं हटाना चाहिए। अगर आप बीच में से हटाएंगे तो अखंड ज्योति शांत हो सकती है। एक साइड से कार्बन हटाएं और बाती को थोड़ा ऊपर करें, साइड से दोनों तरफ से कार्बन हटाएं। आप छोटे दीपक को अखंड ज्योति से डिप करके शांत कर दें। कार्बन हटाते हुए अगर अखंड ज्योति शांत हो जाती है तो छोटे दीपक से आप अखंड दीपक को जला सकते हैं। ऐसा करने से हमारी ज्योति खंडित नहीं होनी जाती, क्योंकि छोटा दीपक भी हमें अखंड ज्योति से जलाया था, यानी कि ज्योत से ज्योत ली थी। इसलिए आप छोटे दीपक को जरूर जलाएं। जब भी आप घी डालें, साइड से डालें, बीच में से घी ना डालें। अगर आप सुबह शाम तो स्नान करते हैं और बीच में स्नान ना कर पाएँ तो आप मुंह हाथ धोकर भी अखंड ज्योति में घी डाल सकते हैं। इस तरह आप अखंड ज्योति जला सकते हैं। इस नवरात्रि में आप अखंड ज्योति जरूर जलाएं और मैया से आप कोई भी मनोकामना पूर्ण करा सकते हैं। मैया आपकी कामना पूर्ण जरूर करेंगी। इसलिए इसलिए आप अखंड ज्योति बिना डर से निरसंकोच जला सकते हैं और ज्योति का ध्यान रखने के लिए मैया से प्रार्थना करें। मैया ही मैया ही हमारी अखंड ज्योति का ध्यान रखेंगी, इसलिए आप अखंड ज्योति जरूर जलाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.